Anand Master Ji चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल पर बने रहने के लिए बेल आइकन में ऑल बटन दबाएं, सारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे एक वाटर मोटर के बारे में, जो कि गाइस मैं बताना चाह रहा हूं कि मेनली ये वीडियो नॉर्मली गाइस आपने देखी होंगी, बहुत सारी घर के लिए बेस्ट होती हैं, बट ये है कि इसमें क्या खासियत है और मैं आपको सलाह क्यों देने आया हूं कि वीडियो के द्वारा कि ये आप अपने घर में लगवाइए। तो गाइस फाइनली मैंने अपने पर्सनल यूज़ के लिए लिया है, घर के यूज़ के लिए। एंड क्या फ़र्क है इस पंप में और अनदर नॉर्मल जो पंप होते हैं, तो गाइस आपको एक मेन फ़र्क बताता हूँ। जैसे कि आप जैसे कि थोड़ी सी बात करते हैं क्या है main self pumping centrifugal jet pump. तो गाइस जेट पंप, इसमें मेन मोटिव जो है वो जेट पंप है। और जेट पंप किस तरीके का है, तो गाइस ये थोड़ा सा आपको पोर्शन दिख जाता है। अभी इसकी अनबॉक्सिंग भी करेंगे, सब कुछ इसमें आपको दिखाऊंगा वीडियो में। और गाइस जो नॉर्मल इसके प्राइस गाइस जो पीछे लिखे हुए हैं तो वो सात हज़ार आठ सौ पिछहत्तर रुपये लिखे हुए हैं, बट गाइस ये आपको छः हज़ार रुपये तक की पड़ जाती है मार्केट में। और बात करें कब मैन्युफैक्चरिंग हुई है, तो गाइस ये फरवरी में दो हज़ार बीस में मैन्युफैक्चरिंग हुई है, उसके बाद लॉकडाउन ही था लमसम। एंड बात करें गाइस कहाँ की इसकी मैन्युफैक्चरिंग है, तो मुंबई से गाइस ये एक्सपोर्ट हुई है, आई मीन मैन्युफैक्चरिंग ही मुंबई से। और बस गाइस ये है। और थोड़ी सी आपको स्पेसिफिकेशन डिटेल बता दूं तो गाइस ये एक किलो वाट की है और zero point seven five horse power की है और 220 वोल्ट की सप्लाई चाहिए, जो कि गाइस फ्रिक्वेंसी होना चाहिए 50 हर्ट्ज पे। और नॉर्मली गाइस ये बेस्ट आपके लिए कैसे है, तो गाइस इसके कनेक्शन भी मैंने खुद ही कर लिए थे। वैसे तो बहुत ही इजी था, कोई ज़्यादा यूजफुल नहीं था। और गाइस क्रॉम्पटन, मैं कंपनी का नाम बताना भूल गया मेनली, तो गाइस क्रॉम्पटन की है ये। गाइस मेनली इसमें ये फर्क होता है कि आप नॉर्मली कोई भी मोटर लेते हैं तो उसमें सेंट्रीफ्यूगल पंप होता है लगा हुआ, बट गाइस इसमें Centrifugal Jet Pump है। जेट पंप गाइस मोटर तो नॉर्मली सब में एक जैसी होती है, बट तब आप इसकी बात करते हैं, ये मेन डिफरेंस होता है सब में। तो गाइस आपका प्रॉब्लम रहती है, यार मैं नॉर्मली सेंट्रीफ्यूगल पंप ले रखा है, जो कि गाइस एक सामने के साइड से होता है, एक ऊपर के साइड होता है, छोटा सा ट्रायंगल में होता है। तो गाइस वो सेंट्रीफ्यूगल पंप होता है, पानी को सक करता है एंड पुश करता है। तो गाइस यही मेन टारगेट होता है, बट उसमें वो कंप्रेशर कह सकते हैं कि एक वैक्यूम क्रिएट नहीं कर पाता अच्छी तरीके से। जितना वैक्यूम क्रिएट कर पाएगा कोई सही पंप उतना अच्छा होगा और कम पावर में आपका पानी ज्यादा फ्लो करवाएगा। और क्या मेन डिफरेंस होता है जेट पंप में एंड सेंट्रीफ्यूगल पंप में, तो गाइस नॉर्मली ये भी एक Centrifugal Jet Pump है। इसका वैक्यूम पावर एज कंपैरिजन बात करूं जो नॉर्मली सेंट्रीफ्यूगल पंप होता है उससे कह सकता हूं कि ढाई से तीन गुना ज्यादा होता है और बेस्ट होता है। आप जैसे कि गाइस मैंने एक किलोवाट में ली है और मैं नॉर्मल सेंट्रीफ्यूगल पंप एक किलोवाट में लेता तो गाइस वो मेरा तीन या चार मंजिल तक पानी नहीं पहुंचा पाता। गाइस ये आराम से मेरा चार पांच मंजिल तक पानी पहुंचा सकता है, बट गाइस मैं फोर मंजिल के लिए यूज कर रहा हूँ तो फर्स्ट क्लास पानी की कोई प्रॉब्लम नहीं है। और गाइस कहाँ पे यूज कर रहा हूँ मैं, बोरिंग से पानी सक कर रहा हूँ अपने थर्ड फ्लोर तक। तो गाइस आप समझ सकते हैं कि इतनी कैपेसिटी, क्योंकि ऑलरेडी मैं 135 140 फीट से नीचे से पानी खींच रहा हूँ, कम से कम मैं कम से कम 20 फीट पानी ऊपर फेंक रहा हूँ। तो गाइस उस चीज को लेके बात करूँ तो मैं कहीं ना कहीं बहुत ही ज्यादा कम्पैक्टेबल आ जाती है। छह हजार रुपए की मोटर है जो नॉर्मली गाइस आप वैसे भी खरीदते तो तीन पैंतीस सौ की पड़ती है। तो गाइस सेंट्रीफ्यूगल एक बार लगवा ले तो शायद आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो गाइस मैंने पिछली बार जो लगाई थी वो एक लोकल मोटर लगा रखी थी जो लमसम छह साल तक चली विदाउट एनी प्रॉब्लम, बट इस बार मैंने सोचा क्रॉम्पटन की लगाऊं, तो इसलिए मैंने मेनली वीडियो बताई कि आपको बता सकूं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और कैसे इसे फिट करना है, सभी कुछ मिलेगा इस वीडियो में, बने रहिए लास्ट तक।
चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। आप देख रहे हैं क्रॉम्पटन की Centrifugal Pump Jet Pump है। तो गाइज़ ये जो मॉडल है एस डब्ल्यू जे है। तो गाइज़ आप भी ख़रीद सकते हैं, मात्र आपको छः सौ छः हज़ार या साढ़े छः हज़ार रुपये की पड़ जाती है मार्केट में। बट गाइज़ इसकी खासियत क्या है गाइज़ आपको मैं अभी इसी वीडियो में दिखाऊंगा, अभी कनेक्शन भी करेंगे। सबसे पहले अनबॉक्सिंग में गाइज़ कुछ तो ज़्यादा मेन नहीं था, बट मैं आपको ये इक्विपमेंट के जैसे ही गाइज़ ये होता है कि आप कहीं खुले से पानी खींच रहे हैं तो इसे आगे लगाना ज़रूरी है, क्योंकि ब्लेड ब्लेड में कुछ और ना चला जाए। गाइज़ ये होता है हैंडल, बट ये प्लास्टिक का है तो आप इसे ज़्यादा सुरक्षित नहीं मान सकते क्योंकि टूटने के थोड़े से ज़्यादा चांसेस है। कंपैरिजन बताऊँ तो मोटर के तो पाँच छः किलो की मोटर है, वेटेड है। एंड ये गाइस आप देख सकते हैं self pumping centrifugal jet pump and S W J जो है इसका मॉडल नंबर कह सकते हैं। एंड ऊपर एक अलग से स्टिकर लगा रखा है इंडियन बेस्ट ब्रांड। तो गाइस ये थोड़ा सा अलग लगता है कि आपको ने बाद में स्टिकर लगाए हैं। और गाइस बात करें क्वालिटी वाइज तो गाइस बहुत ही अच्छी है। ये नहीं कहूँगा कि ये पैसा ज़्यादा लिया है गाइस, छः हज़ार रुपये की नॉर्मली थी, कोई ज़्यादा नहीं। और बात करूँ वायर्ड अच्छी लगी मुझे, मैंने उषा से कंपैरिजन करा तो मुझे क्रॉम्पटन ज़्यादा अच्छी लगी क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स के मामले में कहूँ तो ज़्यादा अच्छी क्रॉम्पटन है, बट पंपिंग के मामले में क्योंकि हार्डवेयर का काम उषा ज़्यादा अच्छा करती है। बट तब भी गाइज़ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट था। नॉर्मली गाइज़ रबड़ आपने देखी होगी। ये गाइज़ ये होता है कि आप कहीं से पानी खींच रहे हो, पानी बार बार चला जाता है, तो गाइज़ ये जो प्लास्टिक का वाइट कलर का देख रहे हैं वो पानी को रोक लेता है, मोटर के अंदर बाहर निकलने नहीं देता। तो गाइज़ आप इस चीज़ का यूज़ करते हैं और कहीं भी पोर्टेबल जगह पे यूज़ कर रहे हैं तो गाइज़ इसे ज़रूर लगा के रखिए, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। रियली है कि आपको बार बार पानी भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मोटर के अंदर। और बात करते हैं जो इसके ब्लैक ब्लैक दे रखे थे आगे ऊपर के, तो गाइज़ आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि यार ये तो किसी काम के नहीं होते पुराने वाले, क्योंकि गाइस नई पैकिंग किसी चीज़ की भी होती है तो अच्छी आती है और उन चीज़ों पे बड़ा ध्यान दिया जाता है, छोटी छोटी चीज़ों पे। गाइस बात करें प्लास्टिक की, ये जो सील है गाइस ब्लैक कलर की रबड़ कहते हैं वैसे तो इसे, और नॉर्मली टेक्निकल नेम इसका सील आ जाता है, तो वो है, वो भी अच्छी है कि पानी को कहीं से निकलने का मौका नहीं देती। और बात करें कि दो तीन चार महीने भी खड़ी रहेगी तो कहीं भी रखी हुई है तो पानी आप डायरेक्टली चलाते तो एकदम सक कर लेती है, क्योंकि पानी इसके अंदर वैसे भी रहता है कि पूरा नहीं निकल पाता मोटर के अंदर से पानी। बात करते हैं ढक्कन खोलते हैं पावर वाला सेक्शन की, तो गाइज़ यहाँ पे दिया हुआ है एक कंडेंसर और नॉर्मली गाइज़ बात करूँ तो प्लास्टिक का है बट वेटेड नहीं है, बिल्कुल लाइट है। और इसकी जो फ्रिक्वेंसी हर्ट्स है वो है 23। और गाइस यहाँ पे कुछ टेक्निकल information आ जाती है about the motor. And guys ज़्यादा तो मैंने आपको वीडियो में बता ही दिया था शुरू में। एंड बात करें अभी तो कोई ज़्यादा इसमें कुछ चीज़ें नहीं है देखा जाए तो। और यहाँ पे लिख भी रखा है 25 का है गाइस जो कंडेंसर है हमारा, और 440 वोल्ट की सप्लाई आई I mean mean, कहते हैं कि किक देता है स्टार्ट करने के लिए। गाइस बात करते हैं कनेक्शन को रिलेटेड, तो गाइस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो मेनली टारगेट था वो कनेक्शन ही है। और गाइस पीछे जो ये पॉइंट दे रखा है ना मोटर रुकाने के लिए कि बहुत ही अच्छा है किसी की बात करूँ तो। और मैंने नॉर्मली गाइस कोई टेक्नीशियन की भी ज़रूरत नहीं पड़ी, नॉर्मली लग गई थी मोटर। बस यह था कि ऑलरेडी लगा हुआ था सब कुछ, पुरानी मोटर निकाली थी, पुरानी मोटर भी हमारी जेट पंप ही था, तो उस चीज़ को थोड़ा फ़ायदा मिला मुझे। सिर्फ ब्लैक रबड़ लगानी थी और पेच कसने थे, जो कि गाइस नॉर्मली चौबीस पंद्रह चौदह की चाबी लग जाती हैं इसमें, जो कि अभी अभी मुझे मालूम चला था तब मैंने लगाई थी। एंड चार स्क्रू थे बस कसने थे एंड मोटर फिट। बट आपको मैं अभी थोड़ा सा टेक्निकल पोर्शन भी दिखाऊंगा जो इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आपका थोड़ा सा और वेट कीजिए। और यहाँ पे गाइज़ पूरी प्रॉपर तरीके से वीडियो नहीं आ पाई क्योंकि मैंने पाँव से ही रुका ली थी आगे बस स्क्रू कस के, तो इसलिए पोर्शन जो है थोड़ा सा हम मैंने काट दिया है। बट फास्ट फॉरवर्ड में नहीं चलाया क्योंकि ज़्यादातर पूरी वीडियो में पाँव ही आया है मेरा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हल्की सी सपोर्ट गाइज नीचे, ये पंप के नीचे इसलिए नहीं कहूँगा कि आप कोई चौखा वोखा लगा दे तो बार बार हिल हिल के पंप को भी ख़राब कर सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि बिल्कुल स्ट्रेट मोटर लग चुकी है, पीछे हल्की सी सपोर्ट लगा के भी काम चल गया था। तो इन चीज़ों में बड़ा फ़ायदा हो जाता है कि आप छोटी से छोटी चीज़ भी बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। और ऊपर वाला भी रह गया था, साइड वाला कनेक्शन पूरा प्रॉपर कर दिया था मैंने। और बात करते हैं यहाँ पे गाइस थोड़ा ये गाइस जो वायर आई थी मेरे पास छोटी सी निकली हुई, तो इसे मैंने निकाल दिया था क्योंकि ऑलरेडी मेरी जो मेन कनेक्शन वायर है वो बहुत ही लंबी निकाल रखी है मैंने कहीं से। ये नहीं कि स्विच लगा के इसमें डायरेक्टली ऊपर लगा हुआ है मेन पोर्शन, तो यहाँ से डायरेक्टली इसमें जो आप ये पीछे देख रहे हैं मेरे हाथ के येलो कलर की और ब्लैक कलर की वायर तो लंबी है, तो मैंने डायरेक्टली इसके अंदर ही कनेक्शन कर दिया था क्योंकि इसके अंदर ब्लैक कलर का स्विच बॉक्स दे रखा था, जो कि गाइस अभी आपने पीछे देखा था तब मैंने डायरेक्टली खोला था। और यहाँ पे गाइज़ ज़्यादा टफ काम नहीं था चीज़ों को लेके, बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं खुद भी, कुछ ये नहीं कहूँगा, बस सेफ्टी का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, करंट वरंट की प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि मुझे कनेक्शन आते हैं करंट से रिलेटेड, तो गाइज़ इसलिए मैं थोड़ा सा आराम से कर लेता हूँ कोई भी कोई काम, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं होती। बट थोड़ा सा हमें ये ध्यान रखना होता है कि गाइज़ थोड़ा सा रिस्क मामला है, जैसे कि गाइज़ यहाँ पे ये वायर्ड हैं पीछे, तो इन्हें तारों को मुझे थोड़ा सा और टेक्निकल सामान लेकर आना पड़ा छीलने के लिए गाइज़ काती वाती। और जो ऑलरेडी मैं मेरी आप वीडियो सेक्शन में देखेंगे तो वैसे सारे इलेक्ट्रॉनिक सामान मैं शेयर करता रहता हूँ आपके साथ। और नॉर्मली नीचे से पेच कसने निकालने थे एंड वापस लगाने थे, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही थी।
आप ईज़िली बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। और बात करें गाइस मोटर ऐसी हवा में गाइस मैंने पीछे सपोर्ट लगा दिया, आगे लमसम जो है वो पावर सपोर्ट है, आपको फिक्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि तब मोटर बिल्कुल हवा में लटकी हो तो ज़्यादा चांसेस रहते हैं ख़राब होने के। बट आपने पीछे सपोर्ट लगा दिया, आधे आगे वो ऑलरेडी कह सकता हूँ कि पाइपलाइन से कनेक्टेड है तो ज़्यादा, क्योंकि वाइब्रेशन बहुत ही कम है और बहुत ही ज़्यादा शोर भी नहीं है इसके अंदर, ये कहूँगा प्रीवियस मॉडल के मुकाबले। और मैंने कुछ ज़्यादा ख़ास सपोर्ट भी नहीं लगाई, आप देख सकते हैं। और बस पीछे के साइड हल्का सा टेक दिया है। बट आप ये कोशिश कीजिए, मैंने एक रबड़ पैड लेके आया था बाद में, ये पूरे कनेक्शन करने के बाद वीडियो नहीं बना पाया उसकी मैं। तो गाइस रबड़ पैड पे टिका देते हैं, जैसे कि गाइस रबड़ का एक एग्जांपल दे दूँ, ट्रक की हल्की सी जो ट्रक का टायर होता है गाइस वो ख़राब टायर, उसकी मैं रबड़ पैड ले आया था तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगा कि अब उस पर पहले हल्की सी वाइब्रेशन आ रही थी, मैंने लकड़ी का एक गुटका लगा दिया था नीचे जो अभी आप देख रहे हैं पीछे लगा हुआ। तो गाइस बट मैंने तब वो रबड़ पैड लगाया तो वो भी साउंड चली गई और वो जो वाइब्रेशन हो रही थी हल्की सी फ्लोर से रिलेटेड तो वो भी ख़त्म हो गई। तो गाइस आप भी ऐसा कर सकते हैं। और बात करते हैं गाइस टेक्निकल कनेक्शन की, तो नॉर्मली आपको ध्यान रख लेना है कि टेस्टर का यूज़ करें, बेस्ट रहता है कि पता चल जाता है कि करंट आ रहा हो किसी लाइन में तो एकदम वो टेस्टर भी चल जाता है, तो इसलिए टेस्टर बेस्ट होता है as comparison to normal screwdriver. तो टेस्टर से ये भी मालूम चलता रहता है कि करंट तो नहीं आ रहा लाइन में, और ये भी कस नॉर्मल जो भी छोटे मोटे कनेक्शन होते हैं बहुत ही ईज़िली आप कर सकते हैं। कोई ज़्यादा बेफालतू किसी टेक्नीशियन को पैसे वैसे देना तो वो भी कहीं सही नहीं है। बट आपको बिल्कुल नहीं नॉलेज है तो गाइज़ मैं ये दूंगा कि बिना टेक्नीशियन के मत कीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं न्यूट्रल फेस का भी आपको हल्का सा भी करंट बहुत तेज़ दिखाई दे सकता है, तो इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। और मेनली बात करें तो गाइज़ बहुत ही आसान था सब कुछ करना है इसमें। आपको मैंने नॉर्मली जो मेरी वीडियो लेंथ है वो तेरह मिनट की, तेरह मिनट बारह सेकंड की है, बट आप बहुत ही आसानी से लमसम इतना ही टाइम लगता है। बट कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ जाती हैं बाद में तो उसे शूट आउट करने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाता है। बट इसमें कोई टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं आई थी और मैंने खुद ही कनेक्शन कर लिया, तो आप समझ सकते हैं कि यार कुछ भी हो सकता है लाइफ में, कभी भी कैसी भी सिचुएशन आ जाए तो हमेशा उस काम के लिए हमें रेडी रहना चाहिए। और ये गाइस फाइनली लास्ट, और गाइस मैंने थर्ड वायर नहीं दी है इसमें, न्यूट्रल से रिलेटेड मुझे देना चाहिए थी, बट यहाँ पे मेरे कनेक्शन में नहीं है तो इसलिए मैंने ज्वाइन नहीं की है। मैंने न्यूट्रल फेस आई मीन जो कह सकते हैं neutral normal minus and plus का कनेक्शन दे के यहाँ पे गाइस। और गाइस चीज़ों को ना जैसे कि आती हैं कंपनी से पैक्ड वैसे ही कर देना चाहिए, ये नहीं है कि यार बस ऊपर का ढक्कन छोड़ दो बाद में कभी नहीं। गाइस पूरा पैक करिए प्रॉपर तरीके से जैसी होती है, क्योंकि कंपनी इन चीज़ों को बड़ा ध्यान रखती है और आपकी छोटी सी भी गलती किसी के लिए बड़ी भयानक दर्दनाक चीज़ बन जाए, तो उस चीज़ों से बचें। और जैसे कि प्रॉपर मैंने चाहता तो मैं बाहर बाहर भी जो वायर आई थी तो उनसे ज्वाइंट कर दे, तो गाइस बार बार ज्वाइंट भी ज़्यादा अच्छे नहीं रहते, वायर में हिटअप करते हैं, तो इसलिए डायरेक्टली कनेक्शन मैंने मोटर से कर दिए हैं। अब इसमें ऑलरेडी स्विच लगा हुआ था तो ये भी फ़ायदा रहा मुझे।
तो यहाँ पे गाइज़ आप देख सकते हैं कि फाइनल टचअप दे रहा हूँ मैं एंड फाइनली यहाँ पे ये वायर्ड हैं, पीछे कर दी हैं एंड यहाँ पे चमचमाती हुई दिख गई।
तो गाइस मैंने आपको सब कुछ दिखाया इससे रिलेटेड कि क्या था इसके अंदर, कैसे कैसे मैंने इसे पैकेजिंग खोली और क्या था, कैसे फिट की, गाइस सब कुछ लेकर आया हूँ इसी वीडियो में। I hope you like this video, please like share subscribe now. Thank you for watching this video.